हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं लूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक का डेली प्रैक्टिस सेट का सेट नंबर सिक्स, जिसमें हम लोग 50 क्वेश्चंस का एक सीरीज देखते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो लूसेंट बुक में दिए गए वो मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और इसका पीडीएफ मैंने आपको ऑलरेडी प्रोवाइड करा दिया था। आई होप कि आपने टेस्ट लगा चुका होगा। अगर आपने टेस्ट लगा लिया तो अपने राइट आंसर को मैच करके देख लीजिएगा कितना आप स्कोर करते हैं और आज की कट ऑफ को क्या क्लियर कर पाते हैं कि नहीं कर पाते। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन ये कह रहा है कि रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वह कौन सी है? रंगपुर जहां हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी, सही आंसर हो जाता है सौराष्ट्र। ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। देखिए, यहाँ पे मैंने कुछ पॉइंट्स नोट डाउन कर रखा है, जैसे सौराष्ट्र प्रायद्वीप यानी आधुनिक में हम कह सकते हैं कि काठियावाड़, ठीक है। सौराष्ट्र प्रायद्वीप में भादर नदी के समीप स्थित रंगपुर की खुदाई जो है वो उन्नीस सौ तिरपन से चौवन ईस्वी में ए रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी, ठीक है। ये पूछा जा सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ रंगपुर किस नदी के किनारे स्थित है, तो ध्यान रखेंगे भादर नदी के किनारे। कहीं कहीं इसको दिख, देखने को मिलता है आपको सुख भादर नदी मिल सकता है, ठीक है, सुख भादर या फिर भादर नदी, ये आप कंफ्यूज नहीं होंगे। अब यहाँ पे एक और पॉइंट है कि यहाँ पर पूर्व हड़प्पा कालीन संस्कृति के अवशेष मिले हैं। यहाँ मिले कच्ची ईंटों के दुर्ग, नालियाँ, मृदभांड, बाट, पत्थर के फलक आदि महत्वपूर्ण चीज़ें यहाँ से मिली है। साथ ही साथ धान की भूसी के जो ढेर है यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये सभी पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखना है। आज का चैलेंज ज़्यादा टफ नहीं है, क्वेश्चंस मैंने बहुत कम आपके लिए रखा है कि आप इतना स्कोर कर सकते हैं। जनरल कैटेगरीज के लिए 43, बीसी के लिए 41, एससी के लिए 36, एसटी के लिए 38 और ईडब्ल्यूएस कैटेगरीज के लिए 39। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया करें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें। चलिए शुरू करते हैं। सेकंड क्वेश्चन ये कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, कोट दीजी, ठीक है। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, कोट दीजी। देखिए, मैंने आपकी सुविधा के लिए सारे चीज़ों को यहाँ पे नोट डाउन कर रखा है ताकि आपको एक अच्छी नॉलेज मिल सके और साथ ही साथ आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो अगर आपको ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज रखनी है और बाद में आप रिवाइज करना चाहते हैं तो, ठीक है। देखिए, कोट दीजी सिंध प्रांत आधुनिक पाकिस्तान के खैरपुर नामक स्थान पर स्थित है, जो कि प्राचीन सिंधु सभ्यता का एक केंद्र था। सर्वप्रथम इसकी खोज धुर्रे ने 1935 ईस्वी में की थी। नियमित खुदाई उन्नीस सौ तिरपन में फजल अहमद खां द्वारा संपन्न कराई गई। तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था, ध्यान रखिएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए क्या होना चाहिए। मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितने श्रेणियों में विभाजित किया था? मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को सात भागों में विभाजित किया था। सारे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ऐसा बिल्कुल भी ना सोचिए कि यार ये मेरे एग्जाम्स के लिए नहीं हेल्पफुल करेगा। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया?
कौटिल्य के अर्थशास्त्र पर किस पहलू पर प्रकाश डाला गया? तो राजनीतिक नीतियां, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? मोहनजोदाड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है, तो सही आंसर क्या होगा? राइट आंसर हम ऑप्शन ए को टिक करेंगे, विशाल अन्नागार, या फिर कह सकते हैं कि धन्य कोठार। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रतापशील, हुंड, हरि हरिण केसरी या फिर महाराजा धीराज नामक उपाधियां निम्न में से किसने धारण की थी या फिर किसकी है? तो ये जो उपाधियां धारण की थी प्रभाकर वर्धन ने, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, प्रभाकर वर्धन। दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप BPSC की प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाहते हैं वो भी बिल्कुल मुफ्त, तो मैं आपको बता दूं कि Unacademy लाया है आपके लिए एक Free Plan जिसमें आपको बिहार के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलेगा। उसी के साथ आपको मिलेगा 300 से ज़्यादा free live classes live doubt clearing के साथ, 20,000 से प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चंस और फ्री टेस्ट सीरीज। हमारी प्रिपरेशन के लिए मॉक टेस्ट बहुत ज़रूरी है। अब घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि Unacademy पर आप दे सकते हैं मॉक टेस्ट, वो भी फ्री में। टी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज में 20 मिनट्स में 20 क्वेश्चंस जो कि आप रोज़ दे सकते हैं और every Sunday BPSC prelims mock test दे सकते हैं। ये सब कुछ बिल्कुल फ्री में। जब इतना कुछ फ्री में है तो आपको इसका बेनिफिट्स ज़रूर लेना चाहिए। इस Free Plan को एक्सेस करने के लिए प्ले स्टोर से डाउनलोड करें Unacademy लर्निंग ऐप और सेलेक्ट करें BPSC गोल और यूज़ करें मेरी रेफरल कोड Niranjan10, ठीक है। और फिर आपका ये Free Plan एक्टिवेट हो जाएगा और आप देख सकेंगे सारी फ्री क्लासेस और दे सकेंगे free mock test. Question number seven, सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की थी? देखिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा टफ करने के लिए क्या किया जाता है मैं आपको बताऊंगा। पहले आप इस क्वेश्चन को समझ लीजिए कि हर्षवर्धन जो था अपनी राजधानी थानेश्वर से कनौज में स्थानांतरित की थी। और कभी-कभी क्वेश्चंस आपको ये देखने को मिलता है कि हर्ष ने अपनी राजधानी खाली स्थान से खाली स्थान स्थानांतरित की थी और ऑप्शंस में आपको थानेश्वर और कनौज दोनों मिलेंगे। उस वक्त आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है अगर आपने अच्छे से ध्यान में नहीं रखा है तो। तो मैं आपको एक छोटा सा तरीका बताता हूँ, आपको वो तरीका याद रखना है। जैसे आप याद रख सकते हैं कि हर्ष जो है वो थक चुका था, हर्ष जो है वो थक चुका था। थक का मतलब क्या हुआ कि थानेश्वर से कनौज को उसने स्थानांतरित किया था। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट होगा। अगर दोनों तरफ आपको खाली स्थान देखने को मिले कि हर सम्राट हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी खाली स्थान से कहाँ स्थानांतरित की थी, तो ध्यान रखिएगा कि थानेश्वर से कनौज स्थानांतरित की थी। इस तरह से थक गया था, ठीक है, थक, क्लियर। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट होगा, श्रीलंका।
क्वेश्चन नंबर नाइन, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी? पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई थी? तो राइट आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, चंद्रगुप्त मौर्य। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बराबर की गुफाएं, ठीक है, बराबर की गुफाओं का उपयोग किसके आश्रय गृह के लिए किया गया था या फिर गृह के रूप में किया गया? तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है कि बराबर की जो गुफा है वो कहाँ स्थित है, तो ये बिहार के जहानाबाद जिले में स्थित है, इसको आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। और अशोक ने इसको बनवाया था आजीविकों के रहने के लिए, ठीक है, आजीविकों के आश्रय के लिए इसको बनवाया गया था, तो ये बिल्कुल सही होगा। मैं आपको बता दूं कि बराबर की गुफाएं भारत के बिहार राज्य के जहानाबाद जिले में, जो कि गया से 24 किलोमीटर की दूरी पर स्थित गुफाएं हैं और चट्टानों को काटकर बनाई गई सबसे पुरानी गुफाएं हैं। इसमें अधिकांशतः गुफाओं का संबंध जो मौर्य काल से है और कुछ में अशोक के शिलालेखों को देखा जा सकता है। ये गुफाएं बराबर और नागार्जुनी की जुड़वा पहाड़ियाँ में स्थित है, तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए फिलहाल देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किस शिलालेख में यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? पश्चिम भारत तक फैला हुआ था, तो correct answer option C, Rudradaman का जूनागढ़ अभिलेख। अगला प्रश्न ये कह रहा है कि केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया। आप लोगों से एक छोटी सी शिकायत है कि आप लोग वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हो यार, वीडियो को लाइक क्या करो, अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिए, तभी तो हमें अच्छा लगा कि आप लोग हमें सपोर्ट कर रहे हो, तो मैं आपके लिए अच्छी अच्छी चीज़ें और भी दूँ, ठीक है। तो वीडियो को अधिक से अधिक ज़रूर लाइक करें। देखिए अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें, अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया था, तो ब्राभू स्तंभ बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि थीन बांध किस नदी पर बनाया गया? थीन बांध किस नदी पर बनाया गया? तो देखिए इसको छोटा सा तरीका मैं आपको बताता हूँ, इसमें भी कई लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। देखिए पीवी बराबर एनआरटी आपने पढ़ा होगा, आदर्श गैस का समीकरण होता है पीवी बराबर एनआरटी, जहाँ पे एन जो होता है वो क्या होता है, कॉन्स्टेंट होता है, तो यानी कि पीवी बराबर आरटी हम कह सकते हैं। तो देखिए पी का मतलब और वी का मतलब यहाँ से समझिए कि पी मतलब पोंग बांध, वी मतलब व्यास नदी, पोंग बांध व्यास नदी पर, और आरटी का मतलब हो गया रावी नदी पर थीन डैम, रावी नदी पर थीन डैम। बात समझ में आई? बहुत छोटा सा एक तरीका है, इससे आपको याद हो जाएगी, बाकी आपकी मर्जी रटकर याद करना वो तो आपके हुनर में है ही। चलिए फिलहाल देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। Right answer option B Meira Kumar. Next question, question number fifteen क्या कह रहा है कि सकलोत्रा पंतनाथ किसे कहा गया? तो ये हम लोग हर्षवर्धन को कहते हैं, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, सॉरी यहाँ पे गांधी नगर नहीं गांधी सागर होना चाहिए था। गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध किस नदी पर निर्मित है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध चंबल नदी पर स्थित है, ऑप्शन सी को याद रखेंगे।
एक छोटा सा मैंने ट्रिक बना रखा है, आप इस ट्रिक को भी याद रख सकते हैं, जैसे चंबल की गजरा, और ये गजरा कहाँ आपकी है, तो चंबल नदी की गजरा, ठीक है। तो देखिए गजरा से आपका क्लियर हो जाएगा, गौ से गांधी, यहाँ पे गांधी सागर होना चाहिए, गांधी सागर, जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर बांध, इन तीनों को आप याद रखिएगा, ठीक है। चलिए फिलहाल देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। उत्तर पूर्वी भारत की सबसे बड़ी झील लोकटक झील, जो कि एक मीठे पानी की झील है, किस राज्य में स्थित है? मीठे पानी की झील, या फिर क्वेश्चन पूछा सकता है कि उत्तर पूर्वी भारत का एकमात्र मीठे पानी की झील कौन सी है, तो लोकटक झील है, और ये पड़ता है मणिपुर में, ठीक है। मणिपुर बिल्कुल सही आंसर होगा। और दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ जो राष्ट्रीय उद्यान है कीबुल लमजाओ नेशनल पार्क, वो भी इसी में पड़ता है, यानी कि मणिपुर में ही स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि डहेलिया की जड़ें होती हैं, डहेलिया की जड़ें जो होती हैं वो कंदील और पुलकित, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। साथ साथ एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इंसुलिन जो है वो प्रकृति में कहाँ से पाया जाता है, तो डहेलिया की जड़ों से ही इंसुलिन की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि न्यूमेटाफोर्स यानी श्वसन मूल प्रायः मिलती हैं, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे, मैनग्रोव पादप में। थोड़ा डिटेल्स में बात करते हैं। मैनग्रोव पौधे अस्थिर भूमि में उगते हैं, इनकी विलक्षण जड़ें इन्हें न केवल स्थायित्व प्रदान करती हैं बल्कि धाराओं के तेज बहाव और तूफान तूफानों में भी मजबूती से ये खड़ा रहती है और श्वसन में सहायता करती है। अब जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप इसको समझिएगा, मैनग्रोव पौधे में जो कि विशेष श्वसन जड़ों का विकास होता है, जिनके माध्यम से क्या होता है कि ये पौधे ऑक्सीजन कार्बन डाइऑक्साइड का आदान प्रदान करते हैं, इन जड़ों को न्यूमेटोफोर्स कहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि मैनग्रोव पादप न्यूमेटोफोर्स, ऑप्शन सी को टिक कर सकते थे, ठीक है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जड़ नहीं है, तो यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, आलू, ठीक है। आलू जो होती हैं वो हम कह सकते हैं कि तना होता है, ठीक है, तना, लेकिन गाजर, शकरकंद और मूली ये सभी के सभी जड़ें होती हैं, ठीक है। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि रेडियो सक्रिय परिवर्तन में भाग लेता है, रेडियो सक्रिय परिवर्तन में भाग लेता है कौन, तो परमाणु के नाभिक। मैंने कल की वीडियो में इसके बारे में काफ़ी विस्तार से आपको बताया था, अगर आपने देखा होगा तो आपको ये पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि रेडियोधर्मी तत्व किसका उत्सर्जन करती हैं, रेडियोधर्मी जो तत्व होती हैं वो किसका उत्सर्जन करती हैं, तो वो तीनों प्रकार के किरणों का उत्सर्जन करती हैं, अल्फा बीटा गामा, यानी ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना होता है जिसे हम क्या कहते हैं, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर के बना होता है जिन्हें हम लोग फोटॉन कहते हैं, ठीक है। फोटॉन ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश तरंग किस प्रकार की तरंग है, ये मैंने आपको कल की वीडियो नहीं, कल या फिर परसों की वीडियो में आपको काफ़ी अच्छे तरीके से बताया भी था। देखिए इसमें मैंने क्या बताया था कि प्रकाश तरंगे यानी कि इस प्रकाश में प्र है तो अनुप्रस्थ में भी तो प्र है, यानी कह सकते हैं कि प्रकाश तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं। बिल्कुल ईजी है, आप याद रख सकते हैं। उसी तरह से कभी कभी पूछा जाता है कि ध्वनि तरंगे जो होती है वो कौन सी तरंगे होती है, तो अनुदैर्ध्य में भी ध है और ध्वनि में भी ध है, इस तरह से याद रख सकते हैं, यानी ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे।
अगला प्रश्न ये कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है? आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है, यानी कि हम कह सकते हैं कि आयरलैंड के संविधान से ग्रहण किया गया, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत वहीं से ग्रहण किया गया। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए फिलहाल देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एलईडी, यानी कि इसका फुल फॉर्म आपको बताना है। एलईडी का फुल फॉर्म क्या होता है? Light emitting diode, option A को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किसे बतौर विश्व खाद्य दिवस मनाया जाता है? सिंपल सी भाषा में बात करें तो विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 अक्टूबर को प्रत्येक वर्ष विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। चलिए बाकी के बारे में देख लेते हैं। देखिए 7 अप्रैल विश्व स्वास्थ्य दिवस, 21 जून क्या होता है? 21 जून को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, साथ ही साथ विश्व संगीत दिवस के रूप में मनाते हैं। और 16 सितंबर तो आपको पता ही होगा क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ओजोन परत संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? तो मुद्रा राक्षस की रचना कालिदास ने नहीं की थी, इसके रचनाकार जो थे वो विशाखदत्त थे। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान का कौन सबसे बड़ा एकांकी स्रोत कौन सा है? सबसे बड़ा एकांकी स्रोत, यानी हम कह सकते हैं कि भारतीय संविधान ने जो सबसे अधिक चीज़ें ग्रहण की है वो कहाँ से? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है, 1935 का प्रभाव सबसे ज़्यादा था। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि उमियम झील किस राज्य में स्थित है? देखिए उमियम झील जो है वो किस राज्य में पड़ता है? तो ये मेघालय में स्थित है। ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। साथ ही साथ इससे जुड़े कुछ पॉइंट्स हम समझ लेते हैं। उमियम झील भारत के पूर्वोत्तर राज्य मेघालय की राजधानी शिलोंग से उत्तर दिशा में 15 किलोमीटर दूर पहाड़ों में स्थित एक जलाशय है और इसे आमतौर पर भरा पानी, ठीक है, सॉरी बड़ा पानी झील भी कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, बड़ा पानी झील अगर डायरेक्ट भी पूछ ले तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, उमियम झील ही बड़ा पानी झील के नाम से जानी जाती है। अगला प्रश्न कह रहा है कि गोद प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला गवर्नर जनरल कौन था? गोद प्रथा पर प्रतिबंध लगाने वाला जो गवर्नर जनरल था लॉर्ड डलहौजी। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन, भील जनजाति, ठीक है, भील जनजाति भारत में सर्वाधिक पाई जाती है। भील जनजाति भारत में सर्वाधिक पाई जाती है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, मध्य प्रदेश में। इससे जुड़ी मैंने कुछ पॉइंट्स भी यहाँ पे नोट डाउन कर रखा, आप इसको पढ़ करके समझ सकते हैं। देखिए भील मध्य भारत की एक जनजाति का नाम है और भील जनजाति भारत की सर्वाधिक विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई जनजाति है। प्राचीन समय में यह जो लोग थे मिस्र से लेकर के लंका तक, यानी श्रीलंका तक फैले हुए थे। और देखिए भील जनजाति के जो लोग की भाषा होती है वो भील भाषा बोलते हैं, ठीक है, भील भाषा। साथ ही अगर पूछ ले कि सबसे टॉप पे कौन है, सबसे अधिक जनसंख्या जो कि भील जाति की मध्य प्रदेश में, सेकंड नंबर पे गुजरात। तो ये पॉइंट्स है जो कि आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति निम्न में से कौन सी है? तो उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक जनसंख्या वाली जाति हम कह सकते हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर है थारू, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। देखिए थारू जनजाति से संबंधित कुछ पॉइंट समझिए, जैसे थारू नेपाल और भारत के सीमावर्ती तराई क्षेत्र में पाई जाने वाली एक जनजाति है। नेपाल की सकल जनसंख्या का लगभग 6.6% लोग थारू हैं, ठीक है। भारतीय तराई क्षेत्र में अधिकांशतः उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और बिहार में रहते हैं, क्लियर। और सबसे इंपॉर्टेंट जो कि कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कौन सी जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है, और वो है थारू जनजाति। तो ये सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकता है, ध्यान रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्न में से कौन उत्तक का उदाहरण है? निम्न में से कौन उत्तक का उदाहरण है? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, रक्त एक प्रकार का उत्तक है। और किस टाइप का उत्तक है? तो ये एक संयोजी उत्तक माना जाता है। संविधान के किस भाग में पंचायती राज व्यवस्था संबंधित प्रावधान दिए गए हैं? जो कि पंचायती राज व्यवस्था संबंधित प्रावधान जो है वो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत भाग नौ में शामिल है। ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोई धन विधेयक, कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय राज्य में कौन करता है? ध्यान दीजिएगा, राज्य में कौन करता है। अगर सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पूछा था कि इसका निर्णय कौन करता है तो लोकसभा अध्यक्ष करता है, लेकिन राज्य की बात करें तो विधानसभा अध्यक्ष करता है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग में विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती हैं? तो उन जड़ों को हम लोग कहते हैं अपास्थनिक मूल। ऑप्शन बी को टिक करेंगे। देखिए यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि जब मूलांकुर के अतिरिक्त पादप के किसी अन्य भाग से मूलें निकलती हैं तो उसे हम लोग अपास्थनिक मूल कहते हैं, और इसके उदाहरण बाजरा, ज्वार, घास और बरगद। अगला प्रश्न, दैतादैत सिद्धांत के प्रवर्तक थे। दैतादैत सिद्धांत के प्रवर्तक थे। देखिए ध्यान दीजिएगा, दैतादैत सिद्धांत के प्रवर्तक जो थे वो निम्बार्काचार्य थे, लेकिन दैतावाद की अगर हम बात करें, दैतवाद कह सकते हैं, दैता दैतवाद की बात ये पे की गई है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ दैतवाद कहा जाता तो वहाँ पे माधवाचार्य को टिक करते हैं। तो फिलहाल क्वेश्चंस का राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, गजलों का जनक किसे कहा जाता है? गजलों का जनक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? गजलों के जनक के रूप में अमीर खुसरो को जानते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। कौन सही सुमेलित नहीं है? बताइए कौन सही सुमेलित नहीं है? तो देखिए यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रयाग प्रशस्ति की बात करें जो कि समुद्रगुप्त से संबंधित है, और इसके लेखक हम देखें तो यहाँ पे रवि कीर्ति नहीं हरिसेन होना चाहिए था, हरिसेन। रवि कीर्ति से संबंधित एहोल अभिलेख पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है, उसको आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि गोकक प्रपात किस जिले में स्थित है?
गोकक जो जलप्रपात है वो किस जिले में स्थित है? तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि गोकक जलप्रपात जो वो कर्नाटक के बेलगांव में स्थित है, ठीक है, कर्नाटक राज्य में बेलगांव में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है? सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल, मैंने मरुस्थल से रिलेटेड अलग से एक वीडियो बना रखा है, लगभग ज्योग्राफी के सभी टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी क्लियर करा चुका है, तो अगर आपको देखना है सारे टॉपिक वाइज तो आप हमारे जाकर के प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हैं। शीतोष्ण मरुस्थल की बात करें तो यहाँ पे सही आंसर हमारा होगा तकलामाकन मरुस्थल, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे जो कि चीन में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 43, आइरिस का क्या काम होता है? आइरिस जो होता है इसका काम क्या है? आइरिस का काम होता है कि आंख में जाने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करना, ऑप्शन ए सही होगा। साथ ही साथ इसके बारे में कुछ पॉइंट्स हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि मानव तथा अधिकांश स्तनधारियों एवं पक्षियों की आंख के भीतर एक पतली वृत्ताकार संरचना जिसका काम आंख के तारे यानी पुपिल के व्यास को नियंत्रित करना होता है। इस प्रकार कह सकते हैं कि आइरिस रेटिना पर पहुंचने वाले प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है और आंख का रंग, देखिए ध्यान दीजिएगा कि आइरिस जो होता है इसको परितारिका भी कहा जाता है, ठीक है, आंख का रंग परितारिका के रंग से ही जो कि परिभाषित होता है, ये ही निर्धारित करता है, तो ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया? संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार अनुच्छेद 11 के तहत दिया गया, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन बनता है कि मानव विकास सूचकांक यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स किस अर्थशास्त्री की देन है? मानव विकास सूचकांक जो है वो महबूबुल हक ने दिया था, ये पाकिस्तान के अर्थशास्त्री थे, ठीक है, और प्रत्येक वर्ष ये जारी किया जाता है यूएनडीपी के द्वारा। नीचे कमेंट करके बताएगा कि यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या है, मैं ऑलरेडी बहुत बार आपको बता चुका हूँ, नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा कि यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। कौन सा मुगल शासक चित्रकारों का सबसे बड़ा संरक्षक था? चित्रकारों का सबसे बड़ा संरक्षक के रूप में कह सकते हैं जहांगीर, ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, अशोक के जो शिलालेख संगम राज्य के बारे में बताते हैं, बताइए कौन सा शिलालेख? अशोक के जो शिलालेख संगम राज्य के बारे में बताते हैं वो है दूसरा और तेरहवा। तेरहवें शिलालेख इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कलिंग युद्ध के बारे में वर्णन तेरहवें शिलालेख से ही मिलती है और कई बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन, उद्योगों के विकास तथा औद्योगिकरण की रणनीति किस योजना का अंग था? उद्योगों का विकास तथा औद्योगिकरण की रणनीति जो थी वो किस योजना का अंग था? तो सही आंसर होगा द्वितीय पंचवर्षीय योजना, ठीक है, जो कि कह सकते हैं ये पीसी महालनोबिस मॉडल पे आधारित था और इसमें काफ़ी भारी उद्योगों के विकास भी हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? भारत की जलवायु की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता कौन सी है? सबसे महत्वपूर्ण विशेषता पवनों की दिशा में परिवर्तन, ऑप्शन सी करेक्ट होगा।
लास्ट क्वेश्चन है, वीडियो को लाइक किए बिना तो बिल्कुल भी नहीं जाना है। भारतीय मानसून का वर्णन सबसे पहले किस अरब विद्वान के द्वारा किया गया था? और वो थे अल मसूदी, ठीक है, अल मसूदी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करके जाएं, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक अपने ग्रुप में, फेसबुक अकाउंट पे शेयर ज़रूर किया करें। और मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो का जो मैंने कट ऑफ रखा था, क्या आपने क्लियर किया कि नहीं क्लियर, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। तो अब बात करते हैं क्यूज के क्वेश्चंस की। तो देखिए क्यूज का क्वेश्चंस मैंने आपके लिए लगा रखा है। बताइए भारत का महान्यायवादी कब तक पद धारण करता है? ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ इससे जुड़े जो भी पॉइंट्स आपको पता हो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ आपको ये वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day. Free content के साथ साथ Unacademy पर आप ले सकते हैं प्लस सब्सक्रिप्शन आपकी कंप्लीट तैयारी के लिए। एक ही सब्सक्रिप्शन में पाए अनलिमिटेड बेनिफिट्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी चीज़ें आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है। और सबसे खास बात मैं आपको बता दूं, जो कि आप वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हैं आगे कभी भी देखने के लिए, तो हुई ना पूरी तैयारी एक ही जगह पर। आइए जान लेते हैं प्लस कोर्सेज़ के बारे में। अगर आप BPSC prelims plus mains की कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं Hindi Medium में फुल गाइडेंस के साथ, तो आपके लिए Foundation Batch है, ठीक है, Foundation Batch है। इसमें आपको प्री प्लस Mains का कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि ये जो कोर्स स्टार्ट हो रहा है वो 25 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। और अगर आप Foundation Batch English Medium में पढ़ना चाहते हैं तो वो भी अट्ठाईस, अट्ठाईस तारीख से स्टार्ट हो रहा है, 28 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है। और इन दोनों बैचेज में आपको फुल गाइडेंस मिलेगा बिहार के टॉप एडुकेटर से, तो बिल्कुल भी देर ना करें अपनी तैयारी शुरू करने में Unacademy के साथ। अगर आपने इस बार का BPSC Prelims दे दिया है और Mains की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो इनरोल करें lakshya बैच में। इसमें आपके सारे जीएस के टॉपिक्स, सब्जेक्ट्स जो भी हैं वो टॉप एडुकेटर्स के द्वारा कवर कराए जाएंगे। उसी के साथ आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस भी कराई जाएगी। सारे कोर्सेज़ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। और सबसे अच्छी बात ये हुई कि Unacademy पर सारे कोर्सेज़ पढ़ने के लिए बस एक ही सब्सक्रिप्शन लगता है, तो सारे BPSC कोर्सेज जो प्लेटफॉर्म पर है आपको एक ही सब्सक्रिप्शन में मिल जाएंगी, बस एक BPSC सब्सक्रिप्शन लेने से। Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए बस आप प्ले स्टोर से Unacademy लर्निंग app download कीजिए, इसमें अपना गोल BPSC चूज़ कीजिए, प्लस कोर्स में जाकर के अपने मन चाहे कोर्सेज के लिए इनरोल करें और गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक कीजिए। और मैं आपको बता दूं कि सब्सक्रिप्शन पर डिस्काउंट पाने के लिए मेरे रेफरल कोड Niranjan10 का अगर आप यूज़ कर सक यूज़ करते हैं तो आपको 10% का डिस्काउंट इंस्टेंट मिल जाएगा, ठीक है। Niranjan10 मेरा कोड है, आप यूज़ कर सकते हैं। तो देर किस बात की दोस्तों, आज ही डाउनलोड कीजिए Unacademy लर्निंग ऐप और BPSC क्रैक करने के लिए रेडी हो जाए।